ओम्श्री साइनाथाई नम्हा गुट मॉनिंग, साइं मॉनिंग जैसा कि आपको पता है कि हम बाबा की शेडी अपने साइं के दर्बार अपने जन्नत में जाकर अपने बाबा के दर्शन करने वाले है फिर दर्शन चाहे समक्ष हो या फिर फोन में हो या फिर फोटो के स्वरूप में हो लेकिन जब भी हम बाबा को सच्चे दिल और भाव से देखते हैं तो साई भी हमें उसी भाव से देखते हैं बाबा ने कहा है कि जैसा तुम्हारा भाव होगा मैं तुम्हें वैसा ही फल दोंगा और ये कथन सत्य है सत्य था और सत्य ही रहेगा इसलिए कभी भी दुनिया पर शंका करना अपने साई पर शंका कभी मत करना साई आपको बचाते आएंगे हमेशा ठीक है? तो जैसे कि रोज प्रातना करते हैं आज भी हम अपने द्वारका माई की गोद में बैठकर अपने साई माँ की गोद में बैठकर उन से अपने दिल की बात कहेंगे और प्रातना करेंगे कि देवा हम जिन लोगों के लिए भी रोज सुबा उठकर ये नेक काम करते हैं आप तक ये द्वा जानी चाहिए ये प्रातना जानी चाहिए और आप इसे कबूल करें ये हमारा विश्वास है हमें पता है कि बाबा कभी हमारा कहां नहीं टालते वही टालते हैं जो हमारे लिए अच्छा नहीं होता तो इसी विश्वास के साथ आईए अपनी साही मा को याद करते हैं बाबा को याद करते हैं आईए और बाबा से कहूंगी कि साही नाथ जो शेड़ी नहीं आया उन्हें जल से जल शेड़ी बुलाएं और सबकी इच्छा पूरी हो सबकी मनो कामना पूरी हो और जिनका जनम दिन है जिनका अनिवर्सरी है सब को बहुत बहुत सारी शुब कामनाई बाबा का शिरवादा सुभी पर नरंतर बना रहे आप सभी खुश रहें, हैपी रहें, हेल्दी रहें और आज की प्रात्ना में जिन लोगों के नाम है करनवीर हांडा जी पूर्निमा धामी जी सत्य देवी जी हे देवा, हे सचिदानन साइनात महराज बाबा सब की रक्षा करना, सब पर रहम करना श्रद्धा की लाज रखना जिसको भी चिंता हो, जिसको भी परिशानी हो कोई बीमारी हो या फिर कोई भी कष्ट हो बाबा उसके कष्टों को खत्म करना और आप लोग भी उदी जरूर लगाएं उदी का टीका लगा कर घर से निकलें उदी को खा कर घर से निकलें यह सोची कि आपकी दवाई है जिसे आपको लिए बिना आप नहीं चल सकते और अगर आपने उदी नहीं खाई तो आपको कोई नकोई problem आ सकती है अगर यह सोच कर उदी खाते हो तो साइं हमेशे हरक्षा करेंगे यह सोच कर ही daily उदी लेना शुरू कीजिये ऐसा तो नहीं लेते हैं, कहते हैं कोई बात नहीं है लेकिन यह सोच कर लिजिए कि आपकी दवाई है, आपको लेनी है Everyday लेनी है, ठीक है साइं भला करेंगे, आए ग्यारा वश्नों के साथ प्रातना को संपूर्ण करते हैं जो शेडी में आएगा आप पद्दूर भगाएगा चड़े समाधी की सेड़ी पर पैर तले दुख की पेड़ी पर त्याग शरीर चला जाऊंगा भक्त ही तु दोड़ा आऊंगा मन में रखना द्रड विश्वास करे समाधी पूरी आस मुझे सदा जीवित ही जानो अनुभव करो सत्य पहचानो मेरी शर्णा खाली जाए हो तो कोई मुझे पताए जैसा भाव रहा जिस जनका वैसा रूप हुआ मेरे मन का भार तुम्हारा मुझ पर होगा वचन न मेरा जूठा होगा आस हायता लो भरपूर जो मांगा वो नहीं है दूर मुझ में लीन वचन मन काया उस कारण न कभी चुकाया धन्य धन्य वह भक्त अनन्य मेरी शर्ण तज जिसे न अन्य अनन्त कोटी ब्रह्मांड नायक राजा धिराज योगिराज पर ब्रह्म श्री सचिदा अनन्त सद्गुरू साइनात महराज कीजे आप सभी का दिन शुब हो मंगल मैं हो ओम साहिराम जै साहिराम